आज बात करते हैं Premature Ovarian Failure के बारे में। बहुत बार ऐसा क्लिनिक में होता है कि पेशेंट आता है और पेशेंट की एज कभी-कभी 28 या 30 साल होती है और चलिए 33 से 34 साल होती है, और जब हम उसका एएमएच और एएफसी देखते हैं तो हमें पता चलता है कि पेशेंट के अंदर फॉलिकल्स अब बचे नहीं हैं, यानी पेशेंट हमारा Premature Ovarian Failure में जा रहा है। और रिसेंटली हमने कई पेशेंट्स में देखा है कि अराउंड 28 ईयर्स तक भी ऐसा हुआ है कि पेशेंट को Premature Ovarian Failure हो रहा है। सबसे पहली चीज़ तो ये लाइफस्टाइल हो सकता है, जेनेटिक हो सकता है। अगर पेशेंट Premature Ovarian Failure में जा रहा है तो किस तरीके से हमें उसका ट्रीटमेंट प्लान करना है? सबसे पहले तो हमें पेशेंट की एक प्रॉपर काउंसलिंग करनी है ताकि वो इस चीज़ को समझ सके कि उसके शरीर में एग्जैक्टली हो क्या रहा है, क्योंकि अगर पेशेंट कम उम्र का है तो ये चीज़ उसके लिए समझ पाना मुश्किल हो जाता है कि अभी हमें क्यों ओवेरियन फेलियर हो रहा है, कि अभी तो हमारे पीरियड्स ठीक आ रहे थे, अचानक से हमारे पीरियड बंद हो गए, डॉक्टर कह रही है ओवेरियन फेलियर हो रहा है। तो सबसे पहले उसको काउंसिल करना, उसकी एंजाइटी को कम करना हमारी एक बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। दूसरा, हमें उसको बताना पड़ेगा कि अगर वो Premature Ovarian Failure में जा रही है तो उसके साथ एसोसिएटेड और भी सिम्टम्स हो सकते हैं जो उसे हो सकते हैं, उसके लिए एक अप्रोप्रिएट एचआरटी ट्रीटमेंट लेना ज़रूरी है। और प्लस अगर ऐसे पेशेंट में हम ivf या कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट प्लान कर रहे हैं तो क्या-क्या मोड हो सकते हैं जिससे कि हम उसे प्रेगनेंसी दे सकें। और ऐसे पेशेंट्स में मोस्टली हम डोनर oocyte programme में जाते हैं और उसके क्या बेनिफिट्स हैं, उससे, अ, उसको किस तरीके से उसका ट्रीटमेंट प्लान किया जाएगा और कैसे उसको प्रेगनेंसी दी जाएगी और कैसे Premature Ovarian Failure को पहले हमें कंफर्म करना होगा और उसके बाद ही हम उस डायग्नोसिस को कंफर्म करेंगे और पेशेंट के ट्रीटमेंट में आगे बढ़ेंगे। Thank you.